हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PROFIT STUDY में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Railway Apprentice 2024 सेशन के अंतर्गत जो आपका ECR अर्थात ईस्ट सेंट्रल रेलवे का 1832 पोस्ट पर ऑल ओवर इंडिया के लिए सभी छात्रों ने जो फॉर्म अप्लाई किया, जो रेलवे की तरफ से नोटिफिकेशन निकल कर आया था, ठीक है। इसमें पार्टिकुलर हम बात करने वाले हैं आज की इस वीडियो में कि आपका 1832 पोस्ट पर जो लाखों कैंडिडेट यहाँ पे फॉर्म अप्लाई किए हैं उसमें आपका Expected Cutoff कितना जा सकता है, कितना परसेंट पर आपका सिलेक्शन हो सकता है। जैसे आगामी अगर बात करें कि पीएलडब्ल्यू हो गया, एनसीआर हो गया, इन सभी का अगर कट ऑफ को एनालिसिस करने के बाद जो अनुभव और जो अंदाजा मिला है वो आज की इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। और यकीनन मानिए कि जो यहाँ पे Expected Cutoff आपको बताया जाएगा, अगर उसके आसपास भी आपका टेंथ प्लस आई कि आप सभी देख रहे हैं, हम फाइनली इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे आ गए हैं। जैसा कि आप लोग देख रहे हो कि यहाँ पे 10 नवंबर 2023 के डेट से फॉर्म अप्लाई आपका अप्लाई होना शुरू हुआ था, ठीक है। और लास्ट डेट के बारे में बात करें तो आपका लास्ट डेट 9 दिसंबर 2023 शाम के 5 बजे तक लाखों कैंडिडेट ऑल ओवर इंडिया से फॉर्म अप्लाई किए। अब बात रहा कि इसका Expected Cutoff कितना जाएगा। सबसे पहले आपका मोड ऑफ सिलेक्शन के बारे में डिस्कस करते हैं। तो जो आपका सिलेक्शन होगा सीधा आपका टेंथ प्लस आईटीआई के आधार पर होगा, टेंथ प्लस आईटीआई के आधार पर होगा। टेंथ और आईटीआई में जितना ज्यादा आपका एक्सपेक्टेड आपका एवरेज बनेगा उस उतना आपका ज्यादा चांसेस रहेगा सिलेक्शन का, ठीक है ना। अब यहाँ पे बात करते हैं कि आपका यहाँ पे डिवीजन वाइज अलग-अलग आपको कट ऑफ देखने को मिलेगा। तो हम आपको एक एवरेज बता देंगे कट ऑफ, अगर उसके अंदर आपका आ रहा है तो आप ये 100% मान लीजिएगा कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के मेरिट लिस्ट में आपका नाम देखने को मिलेगा, ठीक है ना। उससे पहले थोड़ा सा डिवीजन के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। जो जैसे आपका दानापुर से आया था वैकेंसी, उसके बाद धनबाद से आया था, थर्ड नंबर में बात करेंगे तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय डिवीजन से आया था, उसके बाद आपका सोनपुर डिवीजन से आया था, और नेक्स्ट में अगर बात करें तो आपका समस्तीपुर डिवीजन से आया था। उसके बाद अगर यहाँ पर देखते हैं तो प्लांट डिपो पंडित दीनदयाल उपाध्याय यहाँ से भर्ती आया था, कैरिज रिपेयर वर्कशॉप हरनौत और लास्ट में आपका मैकेनिकल वर्कशॉप समस्तीपुर के तरफ से भर्ती देखने को मिला। तो जो आपका एवरेज यहाँ पे Expected Cutoff रहेगा ट्रेड वाइज, उसमें सबसे पहले हम कवर करते हैं फीटर ट्रेड का कि भैया फीटर ट्रेड का Expected Cutoff कितना जा सकता है। तो देखिए हम यहाँ पे बात कर रहे हैं अनरिजर्व कैटेगरी से, ठीक है। अगर अनरिजर्व कैटेगरी के अंतर्गत आपने फीटर ट्रेड से ईसीआर पटना का फॉर्म अप्लाई किया है तो आप यहाँ पे सीधा सीधा समझ सकते हैं कि अगर आपका टेंथ प्लस आईटीआई मिलाकर 86 प्लस आ रहा है, ध्यान से सुनिएगा, 86 प्लस आ रहा है तो फर्स्ट मेरिट लिस्ट में आपका नाम देखने को मिलेगा। 100% ये हमारा कंफर्मेशन आपको दिया जा रहा कि 86 प्लस है तो आपका नाम ECR Merit List में फर्स्ट डीवी में देखने को मिलेगा। वहीं अगर बात करते हैं वेल्डर से, तो वेल्डर वाले जितने कैंडिडेट हैं, वेल्डर का अनरिजर्व से अगर बात करेंगे तो आपका अगर 81 प्लस है तो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में नाम आ, आ जाएगा फर्स्ट राउंड में, ठीक है। मैकेनिकल डीजल में बात करें तो मैकेनिकल डीजल में भी आपको अच्छा खासा वैकेंसी यहाँ पे देखने को मिला है। तो मैकेनिकल डीजल वाले जितने भी स्टूडेंट होंगे वो आपका अनरिजर्व का यहाँ पे Expected Cutoff आपका 85 प्लस जाने वाला है। 85 से कम का तो उम्मीद बिल्कुल भी मत रखिएगा, 85 से ज़्यादा आपको कट ऑफ देखने को मिलेगा, ठीक है। फोर्थ नंबर में बात करें रेफ्रिजरेटर एम एसी मैकेनिक का, तो इसमें 75 सीट के अकॉर्डिंग, हालांकि और डिवीजन में भी आपको सीट देखने को मिलेगा, फिर भी हम बात करते हैं कि 75 सीट के अकॉर्डिंग जो आपका कट ऑफ इसमें जाएगा वो लगभग आपका 87 प्लस कट ऑफ जाने वाला है, ठीक है ना। और जब मेरिट लिस्ट आएगा तो आप इस बात का एनालिसिस भी कर सकते हो कि जो यहाँ पे कट ऑफ, हालांकि हमने पिछले भी बहुत सारे डिवीजन का Expected Cutoff के बारे में चर्चा किया है और जैसा बताया जाता है हूबहू आपको वैसा ही कट ऑफ डिपार्टमेंट की तरफ से देखने को मिलता है। तो नेक्स्ट ट्रेड हमारे सामने आता है फोर्जर एंड हीट ट्रीटर। इसका अगर वैकेंसी का बात करें तो सीट बहुत कम है और बहुत कम कैंडिडेट इससे आईटीआई करते हैं और बहुत कम वैकेंसी भी आपको देखने को मिलता है। फिर भी अगर Expected Cutoff के बारे में बात करें तो लगभग इसका 82 प्लस आपका Expected Cutoff देखने को मिलेगा, ठीक है ना। नेक्स्ट ट्रेड के बारे में बात करते हैं कारपेंटर, और कारपेंटर से अगर आपका 79 प्लस है तो सिलेक्शन हो जाएगा अनरिजर्व कैटेगरी के अंतर्गत, ठीक है ना। नेक्स्ट यहाँ पे ट्रेड के बारे में बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स। इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स में हालांकि अच्छा खासा वैकेंसी आपको देखने को मिल रहा है, इसीलिए इसका जो Expected Cutoff है थोड़ा सा आपको कम देखने को मिल सकता है। जैसे कि आप अनुमान लगा सकते हो कि इसका जो Expected Cutoff है लगभग आपका इक्यासी प्लस जाएगा, ठीक है ना, इक्यासी प्लस लगभग इसका Expected Cutoff जाने वाला है। नेक्स्ट हम बात करते हैं पेंटर। पेंटर का देखेंगे तो ज्यादा नहीं, अगर आपका 77 78 भी है ना तो आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम आ जाएगा पेंटर से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, और यहाँ पे बहुत कॉम्पिटेटिव ट्रेड, अभी इलेक्ट्रीशियन का इतना कट ऑफ बढ़ गया है, अगर पीएलडब्ल्यू में बात करेंगे तो 90 प्लस कट ऑफ आपको देखने को मिला, ठीक है ना। तो उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे आप पहले जितना इलेक्ट्रीशियन का कट ऑफ कम जाता था अब उतना पे सिलेक्शन मुश्किल है, ठीक है। तो Expected Cutoff सुन लीजिए, इसका जो आपका Expected Cutoff जाएगा इलेक्ट्रीशियन का लगभग आपका 87 प्लस Expected Cutoff इसका देखने को मिल रहा। और जब मेरिट लिस्ट आएगा ना तो भी आपका इतना परसेंट अगर है या फिर 87 है, 86 है, तो आप 100 परसेंट ये मान सकते हो कि फर्स्ट राउंड का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपका सिलेक्शन जरूर से जरूर हो जाएगा। वहीं बात करते हैं वायरमैन का, तो वायरमैन में भी आपका बहुत कम वैकेंसी यहाँ पे रिलीज किया गया है, ठीक है। अगर वायरमैन से देखें तो Expected Cutoff आपका अनरिजर्व कैटेगरी के अंतर्गत जो आपको देखने को मिलेगा वो लगभग आपका 84 प्लस कट ऑफ रहने वाला है, ठीक है। तो ये पूरा हम लोगों ने दानापुर डिवीजन या फिर धनबाद डिवीजन, जिस भी डिवीजन से आपने फॉर्म अप्लाई किया है, ये आपका Expected Cutoff जो हम लोगों ने सभी डिवीजन के बारे में ऑलमोस्ट यहां पे कवर कर लिया। अब आपका अगला सवाल हो सकता है कि सर जी क्या इतना ही कट ऑफ देखने को मिलेगा? तो देखिए डियर, अभी जो 2024 के अंतर्गत जितना भी फॉर्म आया है सब में आपको इसी अकॉर्डिंग कट ऑफ देखने को मिल रहा। अब बात करते हैं कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का मेरिट लिस्ट कब तक जारी होगा। देखिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का मेरिट लिस्ट आपका उम्मीद है कि फरवरी तक, आपका फरवरी के फर्स्ट वीक तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का मेरिट लिस्ट जारी होने का पूरा पूरा संभावना है। जितने कैंडिडेट चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं, कर लीजिएगा, ताकि जैसे ही मेरिट के रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन है सबसे पहले आपको वीडियो PROFIT STUDY का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल, इसके साथ साथ PROFIT STUDY का ऑफिशियल वेबसाइट पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। बाकी अभी लेटेस्ट अपडेट में अगर बात करें तो पीएलडब्ल्यू पटियाला लोकोमोटिव वर्क्स पटियाला का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का अपडेट आ गया है दो सौ पंचानवे पोस्ट का, ठीक है। और इसका आपका बाय मेल आपको सारा डॉक्यूमेंट आपको भेजना है। इसके रिगार्डिंग हमने सेपरेट वीडियो दे दिया है, अगर वो वीडियो नहीं देखे हैं तो जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। दूसरा नंबर में बात करते हैं कि आपका एनसीआर का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का अपडेट आ गया है सोलह सौ संतानवे पोस्ट का, और इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका 28 और 29 दिसंबर को रखा गया है। अभी एक दो दिन के बाद आपको एक दो और मेरिट लिस्ट इसका देखने को मिलेगा, ठीक है ना। पीएलडब्ल्यू का ऑफिशियल कट ऑफ आ गया है, जिसमें बहुत भयावह स्थिति आपको देखने को मिल रहा है, बहुत ज्यादा कट ऑफ है। एनसीआर का ऑफिशियली कट ऑफ नहीं आया, पर उम्मीद है कि आपको कुछ टाइम में एनसीआर का भी ऑफिशियल कट ऑफ जारी डिपार्टमेंट जो है कर देगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। जितने कैंडिडेट वीडियो को देख रहे हैं लाइक करके सभी ग्रुप में शेयर करिएगा, ताकि जितने भी कैंडिडेट का ईसीआर का Expected Cutoff का डिमांड था तो फाइनली उनका डिमांड पूरा किया गया और यहाँ पे Expected Cutoff का वीडियो आपको प्रोवाइड किया गया। सभी कैंडिडेट कमेंट बॉक्स में अपना ट्रेड एवरेज परसेंटेज और किस डिवीजन से फॉर्म अप्लाई किए हैं ये जरूर जरूर मेंशन करिएगा। आज के लिए इतना ही, फिर से मिलेंगे आपसे नई भर्ती नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।